Students, today we will discuss depression in freezing point. Freezing point क्या होता है किसी भी लिक्विड का बेटा, वो टेम्परेचर होता है जिस पे सॉलिड और लिक्विड फेज एक साथ एग्जिस्ट करते हैं, या वो टेम्परेचर जिस पे सॉलिड और लिक्विड फेज का वेपर प्रेशर सेम होता है। तो ये जो दोनों ही डेफिनेशन है हमारे काम की है। freezing point वो टेम्परेचर है जिस पे लिक्विड और सॉलिड फेज को एग्जिस्ट करते हैं, या ये कह सकते हैं वो टेम्परेचर है जिस पे सॉलिड और लिक्विड फेज का वेपर प्रेशर सेम होता है। तो ऐसा ऑब्जर्व किया गया बेटा कि जो सॉल्यूशंस हैं उनका जो freezing point है वो क्या होता है, कम होता है प्योर सॉल्वेंट से। तो इस चीज़ को कहा गया depression in freezing point. अब इस चीज़ को हम ग्राफिकली देख लेते हैं। देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, सॉल्वेंट यानी कि लिक्विड से सॉलिड बनाएँगे, तो हम टेम्परेचर, ज़्यादा टेम्परेचर से कम टेम्परेचर की तरफ जाएँगे। तो फॉर एग्जांपल ये पॉइंट है सी, वाटर कंसीडर करके चलो, तो ये मान लो रूम टेम्परेचर है यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। अब आपने क्या किया है, टेम्परेचर को कम किया, ठीक है। सोल-, लिक्विड से सॉलिड कब बनता है, जब आप टेम्परेचर कम करते जाते हो। तो ये आपने 25 से टेम्परेचर वाटर का कम करते गए, करते गए, करते गए, तो क्या हो गया, वेपर प्रेशर कम होता जाएगा, ऑब्वियसली कम होता जाएगा। ज़्यादा टेम्परेचर है सिस्टम में तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है, तो ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल लिक्विड से वेपर फेज में जाएँगे। तो ये मान लो आपका क्या है, पॉइंट सी रूम टेम्परेचर है और आपने टेम्परेचर कम करते चले गए, तो जो लिक्विड है, प्योर, जो प्योर सोलवेंट है, उसका वेपर प्रेशर क्या होता जाएगा, कम। अब मान लो आप पॉइंट बी पे पहुंच गए, बी पॉइंट क्या है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, और वो वाटर का क्या है, freezing point है। तो इस बी पॉइंट के ऊपर जो आपका लिक्विड वाटर है और जो आपका सॉलिड वाटर है वो दोनों क्या होंगे, इक्विलिब्रियम पे होंगे। और इस पॉइंट के ऊपर जो वेपर प्रेशर है सॉलिड वाटर का और लिक्विड वाटर का वो क्या होगा, सेम होगा, that is P note. अब इसके बाद बी सी पे क्या है बेटा, सिर्फ लिक्विड है, बी पे ये सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हुआ है और फिर क्या हो गया, सॉलिड है। बी ए कर्व पे क्या है, सिर्फ सॉलिड है। अब ये क्या है, कम डिग्री सेल्सियस का सॉलिड है, लगातार कूल हो रहा है, तो इसका वेपर प्रेशर क्या होगा, और कम होता जाएगा। अब ये जो आपका कर्व है ये कंटिन्यूस कर्व क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें दो फेज इन्वॉल्व हैं, एक तो लिक्विड फेज इन्वॉल्व है, एक सॉलिड फेज इन्वॉल्व है। इस तरह से, इसलिए इसकी वजह से शेप ऐसी है। अगर एक ही फेज रहता तो आपका कर्व क्या होता, कंटिन्यूस होता। अब हम करेंगे सॉल्यूशन के लिए। मान लो ये 25 डिग्री सेल्सियस का वाटर है, आपने इसमें शुगर या यूरिया डाल दिया, तो ऑब्वियसली उस टेम्परेचर पे सॉल्यूशन का क्या होगा, वेपर प्रेशर कम होगा, इतना वेपर प्रेशर है मान लो। अब आपने क्या किया, इसको सॉल्यूशन का जो है उसका टेम्परेचर कम करना स्टार्ट कर दिया, इधर से इधर आए तो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम होता जाएगा।
तो आपका जो सॉल्यूशन है उसका टेम्परेचर आप कम करते जाओगे तो वेपर प्रेशर क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। अब आप इस पॉइंट पे आ गए, ये पॉइंट क्या है, freezing point of pure solvent, यानी ये प्योर वाटर का freezing point था, लेकिन सॉल्यूशन जो है वो इस पॉइंट पे फ्रीज नहीं हुआ है, उसको और हमारे हमें उसका टेम्परेचर और कम करना पड़ा है। फॉर एग्जांपल ये वाटर का ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे था तो इसका मान लो माइनस टू डिग्री सेल्सियस पे, इस पॉइंट पे आके ये क्या हो गया है, फ्रीज हो गया है। और ये हमारा पॉइंट क्या है, डी। जब सॉल्यूशन फ्रीज होना स्टार्ट होता है तो सॉल्यूशन में से सिर्फ सॉल्वेंट फ्रीज होता है, सोल्यूट एज सच रहता है। तो ये कर्व इसमें आके क्यों मिला है, यहाँ बी ए कर्व पे भी क्या है, सॉलिड सॉल्वेंट है, और पॉइंट डी के ऊपर भी क्या हो गया है, सॉल्यूशन से सिर्फ सॉल्वेंट सॉलिड फे में, फेज में आया है, तो ये इसके साथ मिल जाएगा। तो ए डी कर्व पे क्या है, सिर्फ सॉलिड सॉल्वेंट है, सोल्यूट नहीं है। तो अब हमारे टेम्परेचर क्या है, ये टी नोट टेम्परेचर है, इस पे जो प्योर लिक्विड है उसका वेपर प्रेशर क्या है, पी नोट है। इस टी नोट टेम्परेचर पे जो हमारा सॉल्यूशन है उसका वेपर प्रेशर कितना है, पी एस है। और अब एक टेम्परेचर और है T S, that is freezing point of solution, उस पर सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कितना है, पी है। तो अब हम नॉर्मल एक्सप्रेशन करेंगे। ये डेल्टा टी एफ क्या है, depression in freezing point, और ये क्या है, T naught freezing point of pure solvent, ये है freezing point of solution. और ये हमने देखा किससे रिलेटेड है, vapour pressure, change in vapour pressure से, that is lowering in vapour pressure. और वो हमें पता है राउल्ट्स लॉ के according X two that is mole fraction of solute पे डिपेंड करता है। तो यहाँ से हमारा टी एफ क्या हो जाएगा, directly proportional to mole fraction of solute. अब आप प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाओगे तो इन the same way जैसे टी बी में आया था के एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू पुट कर दो, N two upon N one plus N two, बहुत बहुत डाइल्यूट सोल्यूशन है तो आपको क्या आ जाएगा, N two upon N one हो जाएगा। अब N two upon N one की वैल्यू पुट कर दो, वो क्या होती है हमारी W two upon M two, यानी कि weight of solute upon molecular mass of solute, और W one upon M one. अब यहाँ से ये जो के है और M one molecular mass of solvent है वो क्या है, फिक्स है, तो एक नया कांस्टेंट हो गया के एफ, बाकी बचा W two upon M two into W one, that is ये क्या है, number of moles of solute dissolve in particular amount of solvent. ये क्या हमारी मोलैलिटी। तो यहाँ से क्या आ गया, delta T F equals to K F into M. अब अगर हमने एम को वन कर दिया बेटा तो हमारा जो के एफ है वो किसके इक्वल आ जाएगा, डेल्टा टी एफ के। तो जो हमारा के एफ है ये क्या है, मोलल depression कांस्टेंट कह सकते हो आप इसे, या मोलल क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। तो उसे आप कैसे डिफाइन करेंगे, depression in freezing point of solution, और वो सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन क्या है, वन मोलल। तो यहाँ से जो यूनिट है के एफ की वो क्या होगी, के एफ क्या होगा आपका, delta T F by M. ये क्या है, delta T F change in temperature that is degree Celsius, और अपॉन मोलैलिटी, जो मोलैलिटी का जो यूनिट होती है वो क्या होती है, मोल पर के जी। अब ये इनवर्स में है तो क्या हो जाएगा, डिग्री सेंटीग्रेड के जी पर मोल। ये, ये क्या है यूनिट के एफ की। अब हम करेंगे बेटा thermodynamic derivation of depression in freezing point. Again हम क्या यूज़ करेंगे, क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे ये, फिर से हम फिगर में आएंगे, ये वाला curve, curve B A. B कौन सा पॉइंट है, जहाँ पे प्योर सॉल्वेंट क्या हुआ है, सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो इस जब सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हुआ है तो मैंने बताया था बी ए कर्व पे क्या है, सिर्फ सॉलिड है और सॉलिड के वेपर्स, सॉलिड बहुत कम वेपर बनाते हैं लेकिन है सिर्फ सॉलिड और वेपर फेज। तो बी ए जो कर्व है उसके ऊपर कौन सा इक्विलिब्रियम है, सॉलिड और वेपर के बीच में इक्विलिब्रियम है, सॉलिड और वेपर फेज के बीच में इक्विलिब्रियम है। तो यहाँ से हम इसी कर्व के ऊपर क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन यूज़ करेंगे। तो हमारे क्या है, इसमें दो पॉइंट्स हैं, पॉइंट बी और पॉइंट डी। पॉइंट बी क्या है, freezing point of pure solvent, और प्रेशर कितना आपका, पी नॉट। पॉइंट डी क्या है, freezing point of solution, और वेपर प्रेशर कितना है, पी। तो जो क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन है, हायर जो पी टू है वो क्या है, पी नोट, उसके कोरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर है टी नोट, और जो लोअर पी है वो क्या है, स्मॉल पी, और उसके कोरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर है टी एस। ये दोनों, ये चार वैल्यू हम क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, natural log P naught upon P equals to delta H S है, ये क्या है, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्यों है कि इस कर्व के ऊपर सॉलिड और वेपर फेज ही एग्जिस्ट करते हैं, तो सॉलिड सीधा वेपर में कन्वर्ट होता है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन। तो ये क्या है, कर्व ऑफ सब्लिमेशन, तो इसलिए हम डेल्टा एस यूज़ करेंगे। आर गैस कांस्टेंट है, ये क्या है? One upon T S minus one upon T naught, यानी कि यहाँ पे टी वन आता है, यहाँ पे टी टू आता है। तो हमारा जो पी टू के कोरस्पॉन्डिंग क्या है? टी टू, और पी वन के कोरस्पॉन्डिंग है टी वन। अब इस इक्वेशन को हम सोल्व कर लेंगे बेटा, जैसे हमने पिछले वाले में किया था कि natural log P naught upon P किसके इक्वल आ गया, यहाँ से इसका हम एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो क्या आएगा? T naught minus T S, और नीचे टी एस और टी नोट। हमने कहा था उसमें भी कि टी एस और टी नोट क्या है, पास पास वैल्यू हैं, तो हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, उसकी जगह हम टी एस की जगह टी नोट ही लिख लेंगे। तो यहाँ से T naught minus T S क्या है? डेल्टा टी एफ, और ये क्या हो गया? टी नोट स्क्वेयर। अब हम कर्व ई डी डिस्कस करेंगे बेटा, वो उस, उस पर क्या है? सॉल्यूशन और वेपर इक्विलिब्रियम में है। ये देखो इसमें ये कर्व ई डी, इसके ऊपर क्या है? सिर्फ सॉल्यूशन है और सॉल्यूशन के क्या है? वेपर। तो सॉल्यूशन और वेपर इसमें इक्विलिब्रियम में है, और लिक्विड से वेपर बनने का प्रोसेस क्या होता है? वेपराइजेशन। तो ये हमारा क्या है? वेपराइजेशन कर्व है। जैसे ये हमारा क्या था? सब्लिमेशन कर्व, ईडी हमारा क्या है? वेपराइजेशन कर्व है। इस पर फिर से दो टेम्परेचर, ये पॉइंट एफ है जो कि freezing point ऑफ क्या है? प्योर सोलवेंट। इस पे आपके सॉल्यूशन का जो प्रेशर है वो कितना है? पी एस है। और इस डी पॉइंट पे, ई डी कर्व के डी पॉइंट पे ये क्या है? freezing point of solution, और प्रेशर कितना है? Small P. अब इन दोनों वैल्यू पी एस और स्मॉल पी को हम पुट करेंगे अगेन क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन में ये। तो यहाँ से हमारी इक्वेशन क्या बन गई? L N P S upon P, क्योंकि पी एस ज़्यादा है पी से, तो पी एस के कोरस्पॉन्डिंग टी नोट है और स्मॉल पी के कोरस्पॉन्डिंग टी एस है। और यहाँ पे हमने क्या किया है बेटा? डेल्टा एच पी, क्योंकि हमारा क्या है? लिक्विड और वेपर फेज इक्विलिब्रियम में है, वेपराइजेशन हो रहा है, तो ये क्या है? Latent heat of vaporisation. Again फिर हम इसको सोल्व करेंगे तो ये क्या आएगा? T naught minus T S, that is depression in freezing point. Same इसकी जगह हम टी एस को टी नोट से रिप्लेस कर देंगे तो ये टी नोट का स्क्वायर आ जाएगा। तो हमारी इक्वेशन क्या बन गई? Natural log P S upon P equals to delta H P upon R delta T F upon T naught square. अब हमारा क्या था, जो बी डी, जो ये हमारा बी ए कर्व था उस पर क्या था? सॉलिड और वेपर का इक्विलिब्रियम था। जो हमारा ई डी कर्व है उस पर क्या है? सॉल्यूशन और वेपर का इक्विलिब्रियम है। तो इस वाली इक्वेशन में से हम ये वाली इक्वेशन हटा सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? सॉलिड और लिक्विड का इक्विलिब्रियम मिल जाएगा। तो जो ये, ये वाली इक्वेशन हमने बनाई है ये वाली और एक ये वाली जो इक्वेशन हमने बनाई है, इन दोनों को आपस में सब्सट्रैक्ट कर देंगे। तो सब्सट्रैक्ट करने से क्या आएगा? Natural log P naught upon P minus ये वाली natural log P S upon P naught, ये डेल्टा एच एस जो आपकी लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन है upon R delta T F T naught square minus delta H V और बाकी का ये सब। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इनको खोल लेंगे। खोलने के बाद क्या होगा, जो P है नेचुरल लॉग P वाली टर्म्स क्या हो जाएंगी, कट जाएंगी आपस में, और डेल्टा टी एफ आर और टी नोट स्क्वायर ये कॉमन ले लेंगे। तो हमारा बचेगा क्या, delta H S minus delta E H V. ये क्या है, latent heat of sublimation minus latent heat of vaporization, और वो किसके इक्वल होती है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूज़न। यानी फ्यूज़न क्या होता है, लिक्विड से सॉलिड बनना, और यही तो हम कर रहे हैं freezing point में कि लिक्विड से सॉलिड बना रहे हैं। तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, natural log P naught upon P S equals to delta T F upon R T naught square delta H F. ठीक है, अब इसकी value natural log P naught upon P S की वैल्यू हम रोयल्स लॉ से निकालेंगे, जैसे हमने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के लिए यूज़ किया था क्लॉसियस क्लैपेरॉन इक्वेशन और Raoult's law, in the same way इसके लिए निकालेंगे। तो रोयल्स लॉ ये हमें पता है P naught minus P S upon P naught equals to X two. तो यहाँ से natural log P naught upon P S की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, एक्स टू। ये जो natural log P naught upon P S है ये हमने एक्स टू निकाला था, ये हमने एज सच बेटा पिछले लेक्चर में हम कर चुके हैं। तो इसको हम किसके इक्वल पुट कर देंगे, एक्स टू। तो हमारी इक्वेशन क्या बन गई, फिर हमें निकालना है डेल्टा टी एफ। तो डेल्टा टी एफ हमारा क्या आ गया, R T naught square upon delta H F X two, और ये किसके फॉर्म में, मोल फ्रैक्शन के फॉर्म में, जैसे एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट आया था एज सच। लेकिन हम एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और depression इन freezing point दोनों को मोलैलिटी के फॉर्म में यूज़ करते हैं। तो अब एक्स टू को क्या करेंगे हम, मोलैलिटी में कन्वर्ट करेंगे। In the same way X two हमारा क्या होता है, N two upon N one plus N two, dilute solution है तो एन टू को नेग्लेक्ट कर देंगे, तो हमारी टर्म क्या बन जाएंगी, N two upon N one. और N two upon N one की हम सब वैल्यूज़ पुट करेंगे, वो क्या होती हैं, एन टू क्या होता है W two upon M two, और एन वन क्या होता है W one upon M one. तो यहाँ से हमारा एक्स टू क्या आ जाएगा, W two upon M two upon W one into M one.
अब आपने इसको पुट कर दिया तो ये क्या है? डेल्टा एच एफ, और ये क्या है? Latent heat of fusion of the solvent upon molecular mass of solvent. तो ये क्या आ जाएगी? पर ग्राम लेटेंट हीट आ जाएगी, पर gram latent heat of fusion आ जाएगी, यानी कि ये एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन हो गई। इसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? एल एफ से रिप्रेजेंट करेंगे। और इसकी value W two upon W one into M two, इसकी वैल्यू हमने क्या निकाली थी? एम बाई थाउजेंड। जैसे हमारी क्या होती है? मोलैलिटी। मोलैलिटी का ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से जो ये वाली टर्म है इसकी वैल्यू क्या आएगी? ये एम बाई थाउजेंड, इसको पुट कर देंगे तो हमारा डेल्टा टी एफ क्या आएगा? R T naught square upon L F enthalpy of fusion M molality upon thousand. तो ये आपका एक्सप्रेशन आ गया कि जो आपका डेल्टा एफ है वो किस पे डिपेंड कर रहा है? मोलैलिटी पे। और ये जो सारी चीज़ें क्या हैं? Constant, R T naught square thousand L F, ये सब क्या है? कांस्टेंट है। तो ये क्या हो गई? के एफ। ये हमारा क्या हो गया? क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ये हमारा एक्सप्रेशन आ गया बेटा। इस एक्सप्रेशन में बेटा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको वो जो डायग्राम है, कर्व है, उसको समझना इंपॉर्टेंट है। फिर आपको दो कर्व, जैसे वो सॉलिड वेपर वाला कर्व, बी डी कर्व लेके, बी ए कर्व लेके जाना है और ई डी कर्व लेके चलना है। और।